दोस्तों welcome to Study for Genius, मैं हूं प्रिंस। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी की तरफ से जारी हुए नए नोटिस के बारे में। जी हां दोस्तों, SSC GD ने एक नया नोटिस यहां पर जारी किया है। क्या है उस नोटिस में, सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। और दोस्तों वो नोटिस किन लोगों के लिए है वो भी आज की इस वीडियो में दोस्तों आप सभी को पता चलने वाला है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों नोटिफिकेशन ने बहुत बड़ी बात कही है और बहुत अच्छी खुशखबरी दोस्तों उन छात्रों के लिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस नोटिस में आखिर खास क्या है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप यहाँ पर SSC GD 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ पर दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन की ये बेस्ट बुक परचेज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी बुक है दोस्तों, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं। बहुत ज़्यादा दोस्तों इसमें जो है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं। अगर आप इस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो दोस्तों इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को मिल जाएगा, वहाँ से इस बुक को आप परचेज कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप ऑनलाइन परचेज नहीं करना चाहते हैं तो ऑफलाइन परचेज कर सकते हैं किसी भी बुक सेंटर से जाकर। और दोस्तों साथ में आता है SSC GD 2022 के लिए चक्षु पब्लिकेशन का दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट। तो प्रैक्टिस सेट और दोस्तों यहाँ पर स्टडी गाइड दोनों को आप परचेस कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा बेस्ट बुक रहने वाली है 2022 के लिए। जी हाँ दोस्तों, अब बात करेंगे यहाँ पर जो नोटिस जारी हुआ है वो किन लोगों के लिए यहाँ पर जारी किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे 23 नवंबर 2022 को ये नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी किया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अभी अभी ये नोटिस जारी किया गया था। और फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों किसके बारे में बात कही गई है आप खुद देख सकते हैं। यहाँ पर बात कही गई है uploading of final marks of candidate constable GD in CAPFs, NIA, SSF and rifleman GD in Assam Rifles examination 2021। यहाँ पर दोस्तों बात यह है कि 2021 में जिन्होंने एग्जाम दिया था और जिनका दोस्तों फाइनल सिलेक्शन हुआ है या नहीं भी हुआ है, वो लोग दोस्तों यहाँ पर अपने जो फाइनल स्कोर है यानी मेडिकल के बाद का जो फाइनल स्कोर बचा हुआ है आपका, वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका स्कोर बढ़ा था या घटा था, वो दोस्तों फाइनल स्कोर इन्होंने जारी कर दिया गया है। तो आप कैसे दोस्तों यहाँ पर इसको देख सकते हैं। सबसे पहले इस नोटिस को आप पढ़ सकते हैं कि नोटिस में क्या खास है। सबसे पहले आप नोटिस को पढ़ेंगे तो दोस्तों नोटिस में देखो लिखा क्या है वो आप सभी के सामने यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ लिखा है uploading of final marks of constable GD in CAPFS, NIA, SSF and rifleman GD in Assam Rifles examination 2021। यहाँ पर लिखा है दोस्तों इन्होंने कि the final result of constable GD in CAPFS, NI NIA, SSF and rifleman GD in Assam Rifles examination 2021 was declared on 7/11/2022। यानी दोस्तों इन्होंने बोला है कि 7/11/2022 आगे लिखा है दोस्तों, इन्होंने डिक्लेयर कर दिया था सात ग्यारह दो हज़ार बाईस में इन्होंने जो ऑफिशियल अपना जो रिजल्ट था 2021 में, अब फाइनल रिजल्ट, ठीक है, सात तारीख को उन्होंने अपलोड कर दिया था। अब इन्होंने बात कही है कि now the commission of decide the upload the final marks of candidate who who were declared qualified for appearing the detailed medical examination review medical examination RME, ठीक है। इन्होंने दोस्तों यहाँ पर बोला है कि आप यहाँ पर डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन अपना चेक कर सकते हैं और मेडिकल एग्जामिनेशन है जो रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन है वो आप चेक कर सकते हैं। यानी कब से कब तक आप अपने जो यहाँ पे स्कोर का स्कोर है, अपना फाइनल स्कोर वो चेक कर सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए आप सेकंड नंबर पर दिया इन्होंने पंद्रह दिन तक आप इसे चेक कर सकते हैं, तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर सात बारह दो हज़ार बाईस तक, ठीक है। मैं आपको चेक करके भी दिखाऊंगा कि कैसे कैसे आपको चेक करना है। आपके पास अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड होना चाहिए, उसकी मदद से आप इनको देख सकते हैं। आप पंद्रह डे का जो पीरियड है इसमें दिया गया है, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों देख सकते हैं कैसे आप इसको यहाँ पर चेक कर पाएंगे वो और जान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। मैं थोड़ा सा बैक कर लेता हूँ दोस्तों यहाँ पर, और देखिए बैक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना जो अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पर फिलअप कर देना है। मैं दोस्तों यहाँ फिलअप कर लेता हूँ एक बार। हाँ, तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना जो पासवर्ड है और जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो फिलअप कर लिया है। मेरा नाम भी यहाँ पर आ चुका है प्रिंस कुमार, यहाँ पर देखिए खुद मेरा ही है, ये किसी और का नहीं है। तो अब आपको क्या करना है यहाँ पर दोस्तों, आपको मार्क्स चेक करने हैं। तो मार्क्स पर जो रिजल्ट मार्क्स का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक आपके सामने खुल के ऑप्शन आ जाएगा कि आपको देखिए सेलेक्ट एग्जामिनेशन पर क्लिक करना है। जैसे आपको क्लिक करना पड़ेगा दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ये वाले ऑप्शन आ जाएंगे खुल के। देखिए आपको 2021 का दोस्तों यहाँ पर ये डाउनलोड करना है, ठीक है। ये देखिए 2021 का बहुत सारे हैं इसमें, ये ऐसा नहीं है कि आपने सारे एग्जाम दिए हों, ये जो भी एग्जाम चल रहे हैं फिलहाल जिनके मार्क्स और रिजल्ट हैं उनका आप चेक कर सकते हैं। Constable GD in CAPF, arm police force, CAPF, NIA, SSF, rifleman, GD, Assam rifle examination 2021, इसका आपको चेक करना है। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है टिक पर। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका दोस्तों सामने आपके सामने आ जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों मेरा खुल चुका है। यहाँ पर आप मेरा नाम देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं, क्योंकि मैं अपनी पर्सनल डिटेल्स दोस्तों यहाँ पर आपको दिखा नहीं सकता हूँ फिलहाल। आप नाम और देख सकते हैं, मैं आपको अपने नंबर जरूर दिखाऊंगा और मेरे मेडिकल हुआ था वो भी दिखाऊंगा, सब कुछ दिखाने वाला हूँ। चलिए थोड़ा नीचे कर लेता हूँ इसको मैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये मेरी डोमिसाइल डिटेल्स दी गई है, बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट है, उत्तर प्रदेश से है, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट नहीं है, और यहाँ पर देखिए नक्सल डिस्ट्रिक्ट नहीं है, यानी जनरल डिस्ट्रिक्ट में हमारा आता है। अब आप देखेंगे दोस्तों मैंने कैसे कैसे फिलअप किया था, पोस्ट प्रेफरेंस वगैरह आप यहाँ पर देखिएगा। मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ इसलिए दोस्तों यहाँ पर कुछ नहीं दिखा रहा है, ठीक है। अगर जिसका फाइनल सिलेक्शन हुआ होगा तो उसको यहाँ पर दोस्तों जैसे आपने फिलअप किया है पोस्ट प्रेफरेंस तो उसकी पोस्ट प्रेफरेंस यहाँ पर आपको दिखाई जाएगी, ठीक है, कौन सी आपको मिली है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखिए मेरा टीयर फर्स्ट, ये एक टीयर ही होता है, इसमें कोई ज़्यादा नहीं होता है। मेरे पास एनसीसी का सर्टिफिकेट नहीं था और ना मेरा कोई सर्टिफिकेट था यहाँ पर एनसीसी का, ठीक है, वो भी दिखाया।
तो देखिए दोस्तों, मेरे रीजनिंग में बाईस नंबर थे और मेरे यहाँ पर जनरल नॉलेज में मेरे दोस्तों यहाँ पर नौ पॉइंट सात पाँच नंबर थे यहाँ जी के जी एस में। मेरा मैथ बहुत ख़राब गया था, इसलिए दोस्तों मुझे मैथ का अफसोस है। ग्यारह पॉइंट दो पाँच नंबर थे मेरे, लेकिन दोस्तों मेरे Hindi में चौबीस ठीक हुए थे। आप सभी को पता है जब एक गलत हो जाता है तो zero point two five number cut जाता है। तो मेरा चौबीस में थे, zero point two five number cut के तेईस पॉइंट सात पाँच इसका नंबर आया था मेरा। मेरा रीजनिंग और दोस्तों Hindi सही गया था, लेकिन मेरा इन दोनों पर अफसोस था मुझे। उसके बाद दोस्तों देखिए मेरा रो जो रो स्कोर था वो छियासठ पॉइंट सात पाँच था। उसके बाद दोस्तों नॉर्मलाइजेशन स्कोर हुआ मेरा, यहाँ पर आप देखिए खुद छियासठ पॉइंट नब्बे के आसपास बैठा, ठीक है। मुझे बोनस के रूप में कोई स्कोर नहीं मिला यार। देखिए आप खुद सोचिए यहाँ पर मुझे कितना स्कोर मिला, जीरो पॉइंट टू फाइव का मुझे दोस्तों यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन मिला। ये मजाक हुआ था दोस्तों हमारे साथ, लेकिन क्या करें भाई, अब बाद में सिलेक्शन नहीं हुआ। यहाँ पर देखिए उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा पीएटी फिजिकल वगैरह देखिए, हाइट रिएक्शन नहीं था, चेस्ट रिएक्शन कुछ नहीं था, लेकिन मेरा जो डीएमई था यहाँ पर आप देखिए फिट था मैं, यहाँ पर मेडिकल में भी फिट था मैं, यहाँ पर देखिए खुद खुद फिट लगा हुआ है। बहुत से लोग बोल रहे थे कि भाई तू उसमें आ, मेडिकल में फेल हो गया था, तो मेरे भाई देखिए मेडिकल में यहाँ पर फिट दिखा रहा है, ठीक है। मुझे री मेडिकल नहीं मिला था भाई, मेडिकल में फिट हो गया था मैं, ठीक है। और यहाँ पर फाइनल मेडिकल स्टेटस देखिए क्वालिफाइड लिखा रहा है, यानी मेडिकल में मैं क्वालिफाइड हूँ, ठीक है। तो बहुत से लोग जो बोल रहे थे मेरे भाई कि आप मेडिकल में फेल हो चुके हो, तो ये प्रूफ है भाई, यहाँ पर आप खुद चेक कर लीजिए, मैं मेडिकल में फेल नहीं हुआ था, मैं फाइनल लिस्ट में ही बाहर हुआ हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आप प्रिंट भी ले सकते हैं इस चीज़ का, ये प्रिंट का आपके पास ऑप्शन है, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरा डाटा मेरे मैंने आप सभी के सामने शेयर कर दिया है। 2021 वाले जो कैंडिडेट जिन्होंने एग्जाम दिया था 2021 में, ठीक है, उनका दोस्तों यहाँ पर डाटा निकला है पूरा दोस्तों फाइनल स्कोर के साथ। तो फ्रेंड्स ये था पूरा वीडियो, I hope आप सभी ने ये सही से देखा होगा और सही से आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो thank you all for, जय हिंद, वंदे मातरम।